नमस्कार आंगनबाड़ी बहनों, आंगनबाड़ीख़बर में आपका स्वागत है। आज मैं आपको आपके बकाया मानदेय राशि के बारे में बताना चाहूँगा कि जो बकाया मानदेय राशि है आपका वो कब तक आएगा, उसके संबंधित एक चिट्ठी भी है। आप एक चिट्ठी देख सकते हैं, यहाँ पे मेरे सामने एक चिट्ठी है, मैं चिट्ठी को पूरा पढ़ के सुनाऊंगा। ये चिट्ठी निदेशक आईसीडीएस के द्वारा आया हुआ है, तो इसीलिए आप वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बनी रहें ताकि मैं वीडियो में आपको अच्छी तरीके से समझा पाऊँ कि आपका जो मानदेय है वो कब तक आएगा और उसके उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इस वीडियो को एक लाइक दीजिए और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये इस पत्र के बारे में कि ये पत्र कहाँ से आया है और इसमें मानदेय के बारे में क्या कहा, कहा गया है। तो आप देखिए, ये पत्र दिनांक आप देख सकती हैं, ये पत्र दिनांक सत्ताईस एक दो हज़ार बाईस यानी कि आज ही का है, सत्ताईस एक दो हज़ार बाईस, और ये निदेशक आईसीडीएस के द्वारा भेजा गया है। इसमें लिखा हुआ है कि सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी, मतलब ये जितने प्रोग्राम पदाधिकारी हैं उनको इंगित करके लिखा हुआ है। इसमें विषय में कहा गया है कि सेविका सहायिका का बकाया मानदेय इकतीस जनवरी 2022 तक आंगन ऐप पर अपलोड करने हेतु, मतलब जो सेविका और सहायिका दोनों हैं उन दोनों का मानदेय इकतीस जनवरी 2022 तक आंगन ऐप पर अपलोड हो जाएगा। तो इस संबंध में ये पूरा है, इसमें लिखा हुआ है उपयुक्त विषय में के संबंध में कहना है कि मुख्यमंत्री जनता दरबार से प्राप्त परिवाद से यह प्रतीत होता है कि कुछ सेविका सहायिकाओं का मानदेय सत्रह फरवरी 2019 तक बकाया है। मतलब बहुत सारी सेविकाएं बहनें ऐसी हैं जिनका जो मानदेय है वो दो हज़ार सत्रह से ही बकाया है, दो हज़ार सत्रह से फरवरी से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक का बकाया है। आप देख सकती हैं यहाँ पे डेट साफ साफ लिखा गया है, मतलब इतना पहले से वो सेविकाएँ बहनें काम कर रही हैं लेकिन उनका मानदेय अभी तक नहीं आया है। तो उस पर लिखा हुआ है एनआईसी के द्वारा बकाया मानदेय मार्च 2017 फरवरी से लेकर फरवरी 2019 तक आंगन ऐप में अलग से व्यवस्था की गई है। उन सेविकाओं बहनों के लिए उनका जो बकाया मानदेय है वो 2019 तक आ जाएगा, मतलब इस साल दो हज़ार ये बाईस चल रहा है और सोचिए उनका पहले एक साल पहले का ये ड्यू है, तो ये उनका ड्यू फिर आ जाएगा। उसके बाद लिखा हुआ है अंतिम रूप से निर्देशित किया जाता है कि इकतीस जनवरी 2022 तक सेविका सहायिकाओं को बकाया मानदेय के लिए आंगन ऐप पर उपस्थिति स्थापित किया जाना सुनिश्चित करें। मतलब जो उनका बकाया मानदेय है, ये लेटर लिखा गया है कि उनका जो बकाया मानदेय है उनको दिया जाए, उनका जो बकाया मानदेय है उतना वो स्थापित किया जाए। आगे पत्र में बोला जा रहा है कि अंतिम रूप से निर्देशित किया जाता है कि इकतीस जनवरी 2022 तक सेविका सहायिकाओं को उनका बकाया मानदेय आंगन ऐप पर स्थापित किया जाए और सुनिश्चित किया जाए, ये चीज़ बोला जा रहा है। और अंत में बोला जा रहा है कि यदि किसी कारण से मानदेय अपलोड करना छूट जाता है, यदि कोई सेविका सहायिका का मानदेय बाकी रहता है तो संपूर्ण जवाबदेही आपकी होगी। यहाँ पे जो विभाग के बड़े अधिकारी हैं उनको बोला गया है कि आपकी जो जिम्मेदारी होगी, क्योंकि आप सेविका सहायिकाओं का जो मानदेय है वो समय पर नहीं करते हैं, तो इसलिए थोड़ा विभाग के अफसरों को भी डांटा गया है इस, इस पत्र में। ये पत्र सीधे आईसीडीएस विभाग से आया, इसलिए मैं आपको पढ़ के सुना दे रहा हूँ। और इसमें जो मानदेय के उपलक्ष्य में जो कहा गया है उपलक्ष्य में, वो मैं आपको बता रहा हूँ। फिर यहाँ पे आप अंतिम में देख सकती हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है अतः निर्देश किया जाता है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं का बाकी मानदेय 31 जनवरी 2022 तक आंगन ऐप पर अपलोड किया जाए। मतलब ये इसी माह में 31 जनवरी को आप लोग का मानदेय आ जाएगा। तो ये आप लोग के लिए खुशखबरी एक हो सकती है, क्योंकि आप देख सकती हैं यहाँ पे आया हुआ है लेटर, और ये लेटर 27 तारीख का ही है, मतलब ये आज ही का लेटर है और मैं आपको लिख के दिखा रहा हूँ। और आप यहाँ पे आईसीडीएस का ऑफिशियल साइन भी देख सकते हैं, जो आईसीडीएस के अधिकारी हैं, आला अधिकारी। तो ये आप लोग के लिए एक अच्छी खबर आई है, खुशखबरी है आप लोगों के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक दीजिए, और नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ये आप लोग के लिए खुशखबरी है। धन्यवाद।